hello friends, तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं website के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी आज इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन्स के अंदर, अपने कंप्यूटर्स के अंदर, अपने लैपटॉप्स के अंदर, और भी डिवाइसेस हैं जिनके अंदर आप इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अगर इंटरनेट पर कुछ भी सर्च करना होता है, कुछ भी पढ़ना होता है, तो आपको website को विजिट करना होता है, उस website के अंदर जाकर उस चीज़ को पढ़ना होता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस video के माध्यम से हम जानेंगे कि आखिर एक website होती क्या है, कैसे ये website काम करती है, या फिर जो आप इन्फॉर्मेशन इसके अंदर सर्च करके पढ़ते हैं वो जो कंप्लीट प्रोसेस होता है वो कैसे होता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, ये जो एक website होती है ये एक कलेक्शन होती है अलग अलग वेब पेजेस का या फिर बहुत सारे वेब पेजेस का। जी हाँ फ्रेंड्स, website के अंदर बहुत सारे वेब पेजेस होते हैं जिनके अंदर उसकी इंफॉर्मेशन रहती है। अब ये क्या वेब पेजेस क्या होते हैं, आपके मन में ये सवाल होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी आप किसी भी website को आप खोलते हैं और उसको खोलने के बाद वहाँ पर आप कोई कंटेंट पढ़ते हैं, तो website का जो हिस्सा आप उस टाइम पर देखते हैं उसको हम वेब पेज कहते हैं, जिस पर जो website का मेन कंटेंट होता है वो लिखा हुआ होता है या फिर उसके अंदर वो लिस्टेड होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो वेबसाइट्स होती हैं इनके अंदर बहुत सारे वेब पेजेस, यानी कि कह सकते हैं आप 100 भी हो सकते हैं, 200 भी हो सकते हैं। और ये जो वेब पेजेस होते हैं ये लिंक्ड रहते हैं, जो इन वेबसाइट्स के अंदर लिंक दी गई होती हैं आपको। आपने कई बार नोटिस किया होगा कि आप किसी website को पढ़ते हैं, वहाँ पर आपको और भी अलग अलग लिंक्स दिख जाती हैं उस कंटेंट से रिलेटेड जो वहाँ पर आप पढ़ रहे हैं। मान के चलिए आपने किसी website को सर्च किया कि व्हाट इज़ कंप्यूटर. अब इस व्हाट इज़ कंप्यूटर पर आपको बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो कि आपको आर्टिकल्स प्रोवाइड करेंगी, और उनमें से आप किसी को भी खोलेंगे तो वहाँ पर आपको ऐसा भी मिल जाएगा what is keyboard, what is mouse, how to run computer, इस तरीके के लिंक आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। और जब आप उन पर क्लिक करते हैं तो वह आप एक वहाँ पर अलग ही वेब पेज में पहुँच जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से जो वेब पेजेस होते हैं एक website के अंदर वो अटैच रहते हैं, वो कहीं ना कहीं उससे लिंक्ड रहते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स, किसी भी website को ऑपरेट करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के इस टाइम में हम सभी उन सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल करते हैं अपने कंप्यूटर्स के अंदर, अपने मोबाइल फ़ोन्स के अंदर। उन सॉफ्टवेयर्स की अगर मैं बात करूं कि उनके नाम क्या है, तो यहाँ पर हमारे जो नॉर्मल सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनके अंदर हम ब्राउजिंग करते हैं, जैसे आपका गूगल क्रोम ब्राउज़र हो गया जो आप अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं, आप अपने लैपटॉप में यूज़ कर सकते हैं, और हमारा जो ओपेरा मिनी हो गया, और भी हमारे फायरफॉक्स ब्राउज़र हो गया या फिर यूसी ब्राउज़र हो गया, ये ऐसे ब्राउज़र्स हैं जिनके अंदर आप डेली बेसिस पर वेबसाइट्स को विजिट करते हैं, उनके अंदर वेबसाइट्स को इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इन website को इस्तेमाल करने के लिए इन एप्लीकेशंस की आवश्यकता होती है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो भी website आप रन करते हैं, जो भी website आप विजिट करते हैं, उसकी जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन रहती है वो स्टोर्ड रहती है एक वेब सर्वर पर। जी हाँ फ्रेंड्स, एक वेब सर्वर होता है, एक वो भी एक तरीका कंप्यूटर होता है जिस पर जो आपकी website है उसकी जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ पर स्टोर्ड रहती है। और ये कंप्लीट प्रोसेस कब होता है? जब आप अपनी website बनाते हैं और आप होस्टिंग खरीदते हैं, तो वो जो होस्टिंग वाला काम होता है वो यही होता है कि आपका जो भी इन्फॉर्मेशन आप इस पर अपलोड करेंगे website पर, वो आपकी कहीं ना कहीं एक बैकअप के तौर पर वेब सर्वर्स के अंदर स्टोर रहेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो वेबसाइट्स होती हैं ये पर्सनल वेबसाइट्स भी हो सकती हैं। यानी कि मान के चलिए मैंने अपनी कोई अपने चैनल के नाम से, DeepakTechTimes के नाम से कोई website बना ली, वहाँ पर मैं अपने आर्टिकल्स लिख सकता हूँ जो मुझे पसंद है, जिस फील्ड में मुझे पढ़ना या फिर लिखना पसंद है। यहाँ पर किसी ऑर्गेनाइजेशन की website हो सकती है, कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, कोई कह सकते हैं सरकारी ऑर्गेनाइजेशन, जैसे आपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का देखा होगा, या फिर जो हमारी प्राइवेट कंपनीज हैं उनका आप website को विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना चाहूँगा कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो कि सोशल वेबसाइट्स होती हैं। जैसे website अगर हम बात करें तो हमारा जो फेसबुक है उसको आप ले सकते हैं, एक ऐसी website जिनको हम सभी रन करते हैं अपनी डेली लाइफ के अंदर। तो कुछ इस तरीके से अलग-अलग प्रकार की वेबसाइट्स होती हैं। और मैंने आप, आज की इस video में आपको बताया कि आखिर ये website होती क्या है, क्या-क्या कंटेंट होता है इसके अंदर। और हाँ फ्रेंड्स, एक और इम्पोर्टेंट पार्ट है website का, वो होता है डोमेन। विदाउट डोमेन आप किसी भी website को यूज़ नहीं कर सकते, उसको इवन आप इंटरनेट पर नहीं ला सकते अगर आपके पास कोई डोमेन नहीं है। डोमेन क्या होता है? डोमेन जब भी आप किसी website को सर्च करते हैं, कोई कंटेंट सर्च करते हैं, तो वहाँ पर जो website का फुल यूआरएल होता है उसके लास्ट में आपने देखा होगा, कई बार आपको देखने को मिलता है dot com, dot E D U, dot I N, ये डोमेन होते हैं जो कि आपको website बनाते वक्त खरीदने पड़ते हैं और यही डोमेन होते हैं जो आपकी website को पहचान दिलाते हैं इंटरनेट की दुनिया में। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा आज की इस video से आपको ये समझ में आ गया होगा कि आखिर website kya hoti hai, कैसे ये काम करती है, कैसे आप तक ये इन्फॉर्मेशन को पहुंचाती है। तो फ्रेंड्स अगर आपने हमारी video को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ video को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोज़ हैं आप उनको मिस ना करें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली video में। धन्यवाद।